नमस्ते दोस्तों, आप लोग कैसे हैं? आई होप कि आप सब बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों अगर आपने RPF का FORM भरा हुआ है तो ये आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट video होने वाला है, यानी दोस्तों एग्जाम के दृष्टि से VVI video होने वाला है। इस video में दोस्तों हम आपका चर्चा करेंगे, दो तीन इंपॉर्टेंट चीजें आपको बताएंगे। आप लोग हमसे पूछ रहे थे ना कि सर इस बार का सेफ स्कोर क्या रहेगा, वो तो हम डिस्कस करेंगे ही। साथ में दोस्तों आप लोगों का कंफ्यूजन था, कंफ्यूजन ये था ना कि सर जितना FORM फिलअप हुआ है पिछले बार की तुलना में तो आधा FORM फिलअप हुआ है, क्या कंपटीशन पिछले बार की तुलना में कम होगा? भैया एक मैं डाटा आपको दिखाऊंगा पिछला बार से कंपेयर करके, आप लोग देख जाओगे ना, आपकी आंखें खुली की खुली रह जाएगी। भैया कंपटीशन और बढ़ने वाला है, पिछला बार की तुलना में हालांकि कम FORM भरा गया, आधे से भी कम, लेकिन कंपटीशन और भी हाई होने वाला है। ये प्रूफ के साथ मैं आपको दिखाने वाला सारा डाटा, एग्जाम इसका कब होगा सारा कुछ आपको इस बार का पिछला बार का कट्टा भी बताएंगे, और इस बार कितना नंबर लाओगे ना तो आपका सिलेक्शन का चांस बनता है, मेल फीमेल सबका आपको बताने वाले। पूरा video देखिएगा भैया, बहुत ही इंपॉर्टेंट video है एग्जाम के दृष्टि से। चलिए video को शुरू करते हैं। अब देखिए दोस्तों, video में आगे बढ़ने से पहले जो भी बच्चा RAILWAY के स्पेशल रूप से तैयारी कर रहा है, चाहे जिसमें आप RPF का तैयारी कर रहे हो, कांस्टेबल या SI का, या दोस्तों आप जूनियर इंजीनियर का तैयारी कर रहे हो, ALP NTPC हो गया या Group-D का, यानी स्पेशल तौर से दोस्तों RAILWAY का जो भी बच्चा तैयारी कर रहा है उसके लिए दोस्तों एग्जामपुर ने एक स्पेशल नोट तैयार किया है, जो कि RAILWAY के एग्जाम के लिए ही दोस्तों स्पेशल रूप से बनाया गया है, ठीक है। जिसमें आपका अगर हम बात करें ना सब्जेक्ट वाइज दोस्तों आपको नोट्स देखने को मिलेगा, जैसे ये मैथ का देख लो, देख सकते हो दोस्तों, जो भी एग्जाम के दृष्टि से महत्वपूर्ण है ये हो गया, ठीक है। ये दोस्तों सामान्य आपका ज्ञान का हो गया। इसके अलावा अगर हम बात करें तो ये मैथ का दोस्तों, मैथ का ही ये आपका पार्ट वन हो गया। तो आ, सारा सारा आपका जो भी अकॉर्डिंग टू सिलेबस RAILWAY का होता है सारा कुछ मिलेगा। देखो ये सामान्य आपका ज्ञान हो गया, ये दोस्तों सामान्य विज्ञान हो गया, ये दोस्तों आपका कंप्यूटर संबंधित हो गया, और दोस्तों ये रीजनिंग संबंधित हो गया। यानी दोस्तों सारा का सारा RAILWAY के दृष्टि से इंपॉर्टेंट नोट तैयार किया गया, ठीक है। इसका कहाँ से आपको बाई करना है, लिंक आपको video के डिस्क्रिप्शन में भैया, वहां से जाओ, वहां से आप लोग बाई कर सकते हो और RAILWAY का एग्जाम की तैयारी आप, आप अच्छा खासा हो जाएगा इन नोट्स के माध्यम से। सबसे पहले एक चीज ध्यान रखिएगा, इसमें दोस्तों टोटल रिजल्ट कितना दिया जाएगा फिजिकल का, टोटल वैकेंसी का आप देखो ना तो दस गुना, टोटल वैकेंसी का दस गुना करोगे बयालीस हजार अस्सी आपका, आपका फिजिकल के लिए बच्चों का चुना जाएगा, ठीक है। पिछला बार का डाटा एक और देखो ना तो पिछला बार सेकेंड लिस्ट भी जारी किया गया था, इस बार भी है दोस्तों चर्चा के सेकेंड लिस्ट आएगा। ये डिपेंड करता है फिजिकल में कितना बच्चा पास करता है। तो फिजिकल इसका होता है दोस्तों थोड़ा सा हार्ड, तो बच्चा कम पास कर पाता है, इसके कारण सेकंड लिस्ट निकलती है। तो इस बार भी सेकंड लिस्ट निकलेगी ना तो पंद्रह गुना बच्चों को बुलाएगा, पहले दस गुना उसके बाद फिर पांच गुना, यानी पंद्रह गुना। तो पंद्रह गुना निकालेगा तो तिरसठ हजार एक सौ बीस आपका डाटा निकलता है। देखो टोटल FORM कितना इस बार भरा गया है दोस्तों, पच्चीस से छब्बीस लाख लगभग अप्रोक्स में दोस्तों आपका FORM फिलअप हुआ है। जो हमने दोस्तों एक video बनाया था शुरुआत में, हमें भी लग रहा था कि जो FORM बच्चा कम से कम अप्लाई करेगा ना तो चालीस लाख से ज्यादा अप्लाई करेगा, लेकिन दोस्तों बच्चों के पास मतलब, मतलब मायूसी से है, इतना कम वैकेंसी, ऊपर से दोस्तों ये सब, तो बच्चे कम FORM इसमें रुचि दिखाएं। मात्र पच्चीस से छब्बीस लाख अप्रोक्स में डाटा हम मान लेते हैं भैया इतना है, ठीक है। अब देखो एग्जाम में दोस्तों उपस्थिति कितना रहेगा, ये पिछला डाटा से हम आपको बताते हैं और पिछला कटऑफ सारा कुछ आप पूरा video को देखिएगा, आपको समझ में आएगा।
जो पिछला वैकेंसी थी ना अठारह उन्नीस में, उस टाइम संतानवे सौ उनचालीस पोस्ट था। टोटल मिलाकर भैया उनसठ लाख आठ हजार आठ सौ इक्यासी FORM पिछला बार फिलअप हुआ था। मेल में दोस्तों उनचास लाख आठ हजार दो सौ आपका उनचास लाख दोस्तों बिरासी हजार आठ सौ एक FORM फिलअप हुआ था और फीमेल में दोस्तों नौ लाख छब्बीस हजार अस्सी, दोनों को जोड़ दो तो भैया उनसठ लाख। इस बार कितना है, पच्चीस आठ छब्बीस, आधा से भी कम हुआ ना। आधा होता तो दोस्तों आपका उनतीस तीस के बीच में होता, आधा से भी कम हुआ है। पिछला बार मेल फीमेल दोनों का अगर हम उपस्थिति की बात करें ना तो छप्पन पॉइंट वन सिक्स इतना उपस्थित था। यानी दोस्तों मेल फीमेल मिला के पैंतीस लाख छियालीस हजार नौ सौ पंचानवे बच्चे एग्जाम में मात्र शामिल हुए थे। तो जो पिछला बार का ही डाटा निकालिए, कोई भी वैकेंसी आप लोग देखो ना तो ज्यादा से ज्यादा बच्चा एग्जाम में उपस्थित होता है तो भैया साठ परसेंट पचपन परसेंट इसके बीच हम ज्यादा से मैक्सिमम मान लेते हैं कि भैया जो उपस्थिति होगा ना साठ परसेंट होगा। और भैया छब्बीस लाख बच्चों ने, चलो मैक्सिमम ये भी डाटा मान लेते हैं कि छब्बीस लाख बच्चों ने FORM अप्लाई किया होगा, उस अनुसार दोस्तों कितना ये डाटा निकल के आएगा, ये दोस्तों आपका पंद्रह लाख साठ हजार डाटा निकल के आएगा। ठीक है, इतना बच्चे भैया एग्जाम आपका देंगे। पिछला बार कितना दिए थे, पैंतीस लाख छियालीस हजार नौ सौ पंचानवे, इस बार आपका पंद्रह लाख साठ हजार। आपके मन में सवाल आएगा सर तो कंपटीशन तो कम हुआ ना, पिछला बार पैंतीस लाख, इस बार दोस्तों मात्र पंद्रह लाख साठ हजार, कंपटीशन कम हुआ ना, नहीं होगा। आपको मैं अब डाटा बताता हूं कैसे। अब देखो दोस्तों, पिछला बार टोटल वैकेंसी कितना था, पर सीट फाइट निकालना होता है दोस्तों, उस पर आपका कंपटीशन पता चलता है। अब पर सीट फाइट कैसे निकलेगा, टोटल ये दोस्तों हम डाटा मान लेते हैं ये वाला कि भैया इतना एग्जाम में शामिल होता है, जितना शामिल होता है उसी का हम डाटा मान लेते हैं। भैया संतानवे सौ आपका, ठीक है, संतानवे सौ उनचालीस हम डिवाइड कर देते हैं। अगर हम डिवाइड करेंगे तो पर सीट पर फाइट कितना निकलेगा, पर सीट पर फाइट निकालोगे ना दोस्तों तो तीन सौ चौंसठ निकल रहा है। अब इस बार का दोस्तों हम डाटा निकाल लेते हैं, टोटल आपका मान के चलो पंद्रह लाख है और ये साठ हजार है, ठीक है। टोटल वैकेंसी कितनी है भैया, बयालीस सौ आपका आठ है। इसको डिवाइड करोगे पर सीट फाइट कितना निकलेगा भैया, तीन सौ सत्तर। तो पिछला बार तीन सौ चौसठ, इस बार तीन सौ सत्तर। कंपटीशन पिछला बार से कम है, ज्यादा है कि नहीं है? तो भैया कंपटीशन पिछला बार से ज्यादा है। तो पिछला बार से कंपटीशन ज्यादा है तो जाहिर सी बात है भैया मेरिट जो फाइनल मेरिट है या रिजल्ट है, है दोस्तों फिजिकल के लिए आपका कटअप बढ़ने वाला है। तो कितना कटअप बढ़ सकता है पिछला बार से, सारा कुछ आपको बताते हैं। अब यहाँ दोस्तों एक चीज और भी डाटा मैं आपको बताता हूं, समझिएगा। फिजिकल के लिए दोस्तों अगर दस गुना हम निकालते हैं ना तो पर सीट कितना फाइट होता है पर सीट दोस्तों, यानी टोटल आपका देखो बयालीस हजार अस्सी बच्चों को अगर चुनते हैं दस गुना, फिजिकल के लिए बात कर रहा हूँ, ये हमने फाइनल मेरिट के लिए बात किया है कि भैया एक सीट से मतलब है ना टोटल सीट का, तो फाइनल मेरिट में तो इतना कंपटीशन है तीन सौ सत्तर में एक बच्चों का, अगर साठ परसेंट उपस्थिति होती है तो एक बार इधर उधर होगा तो थोड़ा बहुत कम हो सकता है, ठीक है। तो दस परसेंट अगर दस गुना निकालते हो ना तो भैया पर सीट पर आपका निकलेगा, यहाँ पर मैं निकाल देता हूँ, पर सीट आपका सैंतीस है। यही दोस्तों अगर आप पंद्रह गुना निकालो ना तो भैया पंद्रह गुना मैंने इतना बच्चों को लिया आएगा, तीस हजार एक सौ बच्चों से बीस बच्चों का रिजल्ट देता है फिजिकल के लिए। पंद्रह गुना पर डाटा हम निकाले ना, ये दोस्तों आपका पंद्रह निकालते हैं तो ये आपका डाटा निकलता है जहाँ तक मुझे याद आ रहा है दोस्तों ये चौबीस पॉइंट, हाँ चौबीस पॉइंट सात निकलेगा आपका। तो 10 गुना में इतना फाइट है, 15 गुना बच्चों का अगर रिजल्ट आता है तो इतना फाइट है। और फाइनल मेरिट के लिए तो ये दोस्तों डाटा आपका 370 है। पिछला बार फाइनल मेरिट के लिए कितना था, दो सौ चौंसठ, इतना बच्चों में से, क्योंकि इतना बच्चे सब ऑफिशियल डाटा मैं बता रहा हूँ। तो पिछला बार से कटअप जाहिर सी बात है बढ़ेगा। अब पिछला बार कटअप कितना गया था मेल फीमेल का, ये दोस्तों हमने एवरेज कटअप आपका निकाला है, क्योंकि पिछला बार देखो ग्रुप वाइज था, ठीक है, ग्रुप वाइज था, ग्रुप ए था, बी था, सी आपका डी था, ई था, एफ था, तो सब ग्रुप में अलग अलग गया था। तो हमने दोस्तों टोटल आपका जोड़कर सब ग्रुप का मान के चलो अलग अलग था, तो हमने सबको जोड़कर एवरेज भागा दे दिया, तो आपका एवरेज निकल गया। देखो जनरल में मेल का छियासी पॉइंट पंचानवे, फीमेल में आपका संतावन पॉइंट छियासी, ओबीसी का नवासी बानवे, संतावन पंद्रह, ठीक है, एससी का छिहत्तर पॉइंट जीरो नौ, अड़तालीस पॉइंट पाँच नौ और एसटी का बहत्तर पॉइंट फोर नौ और फिफ्टी पॉइंट वन टू ये गया था। उस टाइम ई डब्ल्यू एस कैटेगरी नहीं बना था। अब देखो मेन मुद्दा पर बात करते हैं, ध्यान से समझिएगा दोस्तों, क्या है इस बार कटअप क्या जाएगा भैया, ये डाटा भूल जाओ, क्योंकि पिछला बार से ज्यादा ही बच्चे इस बार आपका पर सीट फाइट है। अब 2018 का आप देखो दोस्तों, 2018-19 का, आज से 5 साल पहले का ये कंपटीशन उस टाइम उतना नहीं होता था। आज का पैटर्न बदल गया, एग्जाम में क्वेश्चन अलग प्रकार के पूछा जा रहा है और बच्चों का पढ़ाई का स्तर भी बढ़ा है। उस टाइम उतना ऑनलाइन नहीं था, आपको ऑनलाइन आ रहा है भैया, सभी लोग ऑनलाइन भी पढ़ रहे हैं। अब देखो कितना सेफ स्कोर रह सकता है दोस्तों, एक अनुमानित सेफ स्कोर हम बता रहे हैं मोटा मोटी, हालांकि ये सब डिपेंड करता है एग्जाम में किस टाइप का प्रश्न पूछा जाता है, वो एग्जाम के लेवल के ऊपर भी डिपेंड करता है, लेकिन एक मोटा मोटा डाटा होता है ना, हम आपको बताते हैं भैया मिनिमम तो इतना जाएगा। पिछला बार से ये ध्यान रखिएगा बढ़ेगा ही बढ़ेगा। जनरल का पिछला बार दोस्तों लगभग लगभग सतासी था ना, हमने एक पहले भी डाटा आपको बताया था जब हमने 3 तारीख को video बनाया था, 3 मई को दोस्तों, तो उस टाइम हमने आपको बताया था, उस टाइम हमने अनुमान लगाया था कि भैया बच्चे जो FORM अप्लाई करेंगे 40 लाख के आसपास, तो उस टाइम हमने बताया था कि भैया अब आपको फाइनल मेरिट के लिए 105 प्लस लाना होगा, लेकिन उतना बच्चों ने FORM नहीं अप्लाई किया, हम 26 लाख 25 लाख के आसपास बच्चों ने अप्लाई किया। तो पिछला बार की तुलना में दोस्तों थोड़ा सा मैं कटअप कम करता हूँ, आपको फाइनल ये बताता हूँ कितना बच्चे मतलब आपका कितना लाख का सेफ स्कोर रहेगा। जनरल का दोस्तों अगर हम बात करें ना, ये दोस्तों आपका 95 प्लस, इससे कम मत आपका भैया भूल जाओ, 87 था ना आपका 8 नंबर के आसपास मिनिमम तो बढ़ेगा ही, इससे कम में नहीं होगा। हाँ ये दोस्तों आपका बात कर रहा हूँ, इसमें रॉ आपका नॉर्मलाइजेशन में भी नंबर बढ़ता है तो वो ऐड नहीं किया है, ठीक है। तो ये दोस्तों आपका रॉ मार्क्स की मैं बात कर रहा हूँ, नॉर्मलाइजेशन में ज़्यादा नहीं बढ़ेगा, हम मुझे लगता है 2-4 नंबर ही बढ़ेगा। फाइनल मेरिट के लिए हम बात कर रहे हैं भैया, तो वो दोस्तों फाइनल मेरिट उससे कम पर नहीं जाने वाली। ये फाइनल मेरिट था, फिजिकल के लिए बात नहीं कर रहा हूँ, फाइनल मेरिट के लिए बात कर रहा हूँ, इससे कम में आपका काम नहीं होगा। अब आप लोग पूछोगे सर 120 में पंचानवे, तो हाँ भैया पंचानवे प्लस लाओ, पंचानवे प्लस से कम में आपका काम नहीं होगा, ठीक है। चलो फीमेल का दोस्तों अस्सी प्लस। अब फीमेल का आप कहोगे सर उस टाइम संतावन था, इस बार अस्सी, देखो पिछला बार फिफ्टी परसेंट सीट जो था ना फीमेल कैंडिडेट के रिजर्व था, इस बार ऐसा कुछ नहीं है, तो जाहिर सी बात है कटअप ज़्यादा जाएगा, ठीक है। ओबीसी भैया, ओबीसी देखो पिछला बार कितना था, लगभग लगभग दोस्तों आपका नब्बे था, जनरल से ज़्यादा ओबीसी का गया था, लेकिन इस बार हमेशा ऐसा नहीं होता। तो जहां तक मुझे लगता है ओबीसी वाले बच्चे आपका तिरानवे प्लस ही जाएगा, जनरल से थोड़ा सा दो नंबर कम हो सकता है, उससे कम नहीं, ठीक है। बाकी ईडब्ल्यू अगर है तो आपका बानवे प्लस का टारगेट रखना है। एससी का दोस्तों क्या जा सकता है, देखो एससी कैंडिडेट आपका भैया अट्ठासी प्लस, और एसटी की अगर हम बात करें तो बहत्तर था, इस बार आपका तिरासी प्लस, इससे कम नहीं होगा, ठीक है। तो ये दोस्तों कम से कम बताया है मैंने, इससे ज्यादा जाएगा, इससे कम नहीं जाएगा, ठीक है। ये ध्यान रखिए, ये रॉ मार्क्स की बात कर रहा हूँ, ठीक है। आपका नॉर्मलाइजेशन में तो चार नंबर बढ़ेगा तो वो भी ऐड हो जाएगा, तो वो अलग चीज़ है, ठीक है। तो और थोड़ा सा कट ऑफ बढ़ सकता है, ये मैं आपका ये बता रहा हूँ। अब आपका नेगेटिव वगैरह काटने के बाद इतना तो आपको फाइनल मेरिट तक जाएगा ही जाएगा, इससे कम का काम नहीं होगा, आप लोग देख लीजिएगा, ठीक है। चलो चलो उसके बाद ओबीसी फीमेल में दोस्तों ये भी अस्सी से कम नहीं जाएगा, ईडब्ल्यूएस भी मोटा मोटा उतना ही जाएगा। बाकी आपका एस सी एस टी का पचहत्तर प्लस, ये फीमेल की बात कर रहे हैं, इससे कम आप प्रैक्टिस सेट लगा रहे हो, आप लोग बताओ कितना आपका नंबर आ रहा है, ठीक है। तो ये दोस्तों मैंने सारा डाटा के साथ आपको फैक्ट बताया है, इसलिए मैं बोल रहा था अगर आपने कांस्टेबल का FORM अप्लाई किया है RPF कांस्टेबल का, तो most important VVI video, very very important video है। इसमें हमने सारा पर सीट आपको फाइट बता दिया, पिछले बार की तुलना में आपका कंपटीशन ज़्यादा होने वाला, वो भी डाटा मैंने सारा फैक्ट के साथ बताया ना। आप लोग इसी बात पर चैनल को SUBSCRIBE करके बेल आइकन दबाइएगा। हम ऐसे ही दोस्तों जानकारी आपको प्राप्त, जो भी जानकारी है मुझे लगता है कि आपके लिए दोस्तों फायदेमंद है तो हम आपको बताते रहते हैं। तो कुल मिलाकर क्या मतलब कहने का मतलब यह है दोस्तों, आपका जो कंपटीशन है पिछले बार की तुलना में बढ़ गया। आप लोग कहोगे सर सीट मतलब वैकेंसी बच्चे तो कम FORM भरे हैं, बच्चे कम FORM से ये नहीं होता है दोस्तों। पर सीट फाइट निकालो तीन सौ चौंसठ, ये तो ऑफिशियल है, डाटा छिपा नहीं है, ये तीन सौ सत्तर है, थोड़ा बहुत कम ज़्यादा भी हो सकता है, ये डिपेंड करता है टोटल बच्चा कितना FORM, मतलब पच्चीस छब्बीस के आसपास ही डाटा है, हालांकि ऑफिशियल नहीं है, आरटीआई हमने लगा दिया, आता तो एग्जैक्ट पता चल जाएगा, तो थोड़ा बहुत होगा, दस बीस एक लाख ज़्यादा से ज़्यादा अंतर होगा, पच्चीस लाख हो सकता है, छब्बीस का सत्ताईस हो सकता है, इससे ज़्यादा थोड़ी अंतर होगा। हाँ, उपस्थित वही साठ परसेंट के आसपास ही रहता है दोस्तों। एसएससी के एग्जाम ले लो, तमाम एग्जाम ले लो ना, उतना ही रहता है, तो उससे कम मतलब होने वाला नहीं है। तो ये हमने लगभग लगभग आपका सही सही जानकारी दिया है और आपका ये दोस्तों हमने बताया, ठीक है। चलिए, तो ये दोस्तों आपको इन्फॉर्मेशन देना था, तैयारी आपका अभी से करना है। अब एग्जाम के डेट के बारे में हम बताते हैं, ठीक है। RPF एग्ज़ाम, ठीक है, डेट भैया देखो अक्टूबर या नवंबर, ऐसा मैं इसलिए बोल रहा हूँ ना, पहले ALP का एग्ज़ाम होगा। कब होगा ALP का एग्ज़ाम भाई? जुलाई तक समझ लो, पकड़ लो जुलाई और दोस्तों अगस्त में। उसके बाद टेक्नीशियन का एग्ज़ाम होगा, ये कब होगा? अगस्त के बाद दोस्तों, मान लो अगस्त में सितंबर तक ये लोग ले लेंगे, अगस्त सितंबर, उसके बाद ही rpf के ये लोग लेंगे। तो आपके पास समय है अभी अच्छा खासा, पाँच छः महीने, तो तैयारी आप लोग कर सकते हो। कोई सवाल पूछना हो तो कमेंट आपके लिए है, कमेंट में आप लोग कर सकते हो, अब मैं आपको रिप्लाई कर दूंगा। अब चैनल को जरूर आप लोग SUBSCRIBE कीजिएगा। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको टेलीग्राम मिलेगा, उसको ज्वाइन कीजिएगा, वहाँ पर डेली क्विज वगैरह, जैसे आज ही दोस्तों सीआरपीएफ ट्रेड्समैन जो आपका नौ हज़ार से ज़्यादा पोस्ट था उसका रिजल्ट जारी किया गया, कटऑफ हालांकि नहीं बताया गया, तो वहाँ कहाँ अपडेट मैंने दिया, टेलीग्राम पर आपको डाला, आप लोगों को पता चला। तो ये सब आप लोग टेलीग्राम से जुड़ जाइएगा, क्विज वगैरह होता रहता है। धन्यवाद।